Hello dear students, welcome to MP Pariksha. और जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम आपके लिए प्रतिदिन लेकर आते हैं पर्यावरण और हिंदी पर आधारित कुछ प्रश्न। तो बिना देरी किए आइए जान लेते हैं हमारे आज के पर्यावरण के प्रश्न। आज के पर्यावरण का हमारा टॉपिक है दिवस, यानी कि इम्पोर्टेंट डेज, महत्वपूर्ण दिवस। और हम बात करेंगे पर्यावरण से रिलेटेड सभी दिवसों की, जिस तरह के प्रश्न आपसे एग्जाम में आ सकते हैं। तो चलिए बिना देरी से जान लेते हैं हमारा आज का पहला प्रश्न। हमारा पहला प्रश्न है, विश्व आर्द्र दिवस कब मनाया जाता है, यानी कि वर्ल्ड वेटलैंड डे, आर्द्र दिवस। तो देखिए इसके विकल्प हैं ए दो फरवरी, बी सात फरवरी, सी नौ फरवरी, डी ग्यारह फरवरी। सभी लोग उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। वेरी गुड, जिन लोगों ने उत्तर दिया बिल्कुल सही है, और जो उत्तर नहीं दे पाए हैं उनको मैं बता दूं कि दो फरवरी क्या होता है कि हर वर्ष हमारे देश में दो फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। और इसी के साथ साथ इस वर्ष आर्द्र दिवस की जो थीम थी वो थी आर्द्र भूमि और जलवायु परिवर्तन। ये थीम ज़रूर याद रखें क्योंकि करंट में हो सकता है आपको ये प्रश्न पूछ लिया जाए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट प्रश्न है वो है विश्व जल दिवस यानी कि वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है? विकल्प ए छः अक्टूबर, इक्कीस मार्च, बाईस मार्च या तेईस अक्टूबर। जल्दी से हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। जी बिल्कुल सही, इसका उत्तर होगा बाईस मार्च। विश्व जल दिवस प्रत्येक साल बाईस मार्च को मनाया जाता है और इसका उद्देश्य होता है विश्व के सभी विकसित देशों में एवं विकासशील देशों में स्वच्छ एवं सुरक्षित जल की उपलब्धता को सुनिश्चित कराना और यहाँ पर जल संरक्षण के महत्व पर भी अत्यधिक ध्यान दिया जाता है। ठीक है, तो इसके पश्चात हम लोग देखते हैं तीसरा प्रश्न। हमारा तीसरा प्रश्न है विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, यानी कि अर्थ डे। ठीक है, विकल्प हैं ए बाईस अप्रैल, बी पाँच जून, सी आठ मई, डी छः अक्टूबर। तो देखिए विश्व पृथ्वी दिवस जो मनाया जाता है वो हमारे यहाँ मनाया जाता है बाईस अप्रैल को। पृथ्वी दिवस का आयोजन वर्ष में एक बार होता है और बाईस अप्रैल को दुनिया भर में पर्यावरण संरक्षण के लिए समर्थन को प्रदर्शित करने के लिए यह आयोजित किया जाता है। इसकी स्थापना की अगर मैं बात करूं तो इसकी स्थापना अमेरिकी सीनेटर जेराल्ड नेल्सन नामक व्यक्ति ने की थी 1970 में, ठीक है। और किसके रूप में की थी? पर्यावरण शिक्षा के रूप में की थी। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। तो हमारा अगला प्रश्न है विश्व जैव विविधता यानी बायोडाइवर्सिटी डे, ठीक है। इंग्लिश में भी मैं आपको बता रही हूँ ताकि आपको ध्यान रहे। बायोडाइवर्सिटी डे, विश्व जैव विविधता संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? ए 16 सितंबर, बी 22 मई, सी 22 अप्रैल, डी 16 सितंबर। 16 सितंबर मैंने आपको दो बार बोल दिया है जी, वो 16 सितंबर नहीं है, 18 सितंबर, ठीक है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा कि देखिए प्रतिवर्ष 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है और जैव विविधता संरक्षण दिवस भी इसे कहा जाता है। इसका जो प्रारंभ है, जो शुरुआत है, वो संयुक्त राष्ट्र संघ ने की थी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला जो प्रश्न है वो कुछ इस प्रकार है, अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? आपको बताना है कि वर्ल्ड टाइगर डे कब मनाया जाता है। 24 नवंबर, 29 जुलाई, 7 सितंबर या 16 जुलाई। तो यहाँ वर्ल्ड टाइगर डे कब मनाया जाता है? जल्दी से सभी लोग रिप्लाई देंगे कमेंट बॉक्स में। जी, जिन्होंने उत्तर बताया बिल्कुल सही बात है, और जिन्होंने नहीं बताया कोई बात नहीं, हम जान लेते हैं। तो देखिए 29 जुलाई को वर्ल्ड टाइगर डे मनाया जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही सरल सा प्रश्न है और उम्मीद करती हूँ आप सभी को याद है। तो जल्दी से दो मिनट का टाइम देती हूँ, जल्दी से सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। मैं यहाँ आपको कोई विकल्प नहीं दे रही हूँ। पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से सभी लोग अपने अपने उत्तर दें। जी, जिन्होंने भी बताया बिल्कुल सही। देखिए हमारे यहाँ 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस पर्यावरण की सुरक्षा और संरक्षण के लिए पूरे विश्व में मनाया जाता है, ठीक है। इस दिवस को मनाने की घोषणा किसने की थी? संयुक्त राष्ट्र ने। हमेशा याद रखना, बहुत सारे डे संयुक्त राष्ट्र ने ही शुरू किए हैं, तो कभी आप कंफ्यूज हों तो इसका आप प्रयोग कर सकते हैं। और ये शुरुआत कब हुई थी? 1972 में। इसे 5 जून से 16 जून तक संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा आयोजित विश्व पर्यावरण सम्मेलन में चर्चा के बाद ही शुरू किया गया था। 5 जून 1974 को पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको याद रखनी है। चलिए अब देख लेते हैं अगला प्रश्न। हमारा जो अगला प्रश्न है वो कुछ इस प्रकार है, प्रश्न है, विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? जिसके विकल्प हैं ए तेईस नवंबर, बी बाईस नवंबर, सी इक्कीस नवंबर या डी छब्बीस नवंबर। तो यहाँ जो हमारा सही उत्तर होगा वो क्या हो जाएगा? छब्बीस नवंबर। छब्बीस नवंबर के दिन विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस मनाया जाता है और विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस और इसे भारतीय संविधान दिवस भी कहते हैं। ठीक है, भारतीय संविधान दिवस भी इसी दिन मनाया जाता है। चलिए देखते हैं हमारा इसके बाद अगला प्रश्न। तो हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार है, ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही सरल प्रश्न है, आप सभी को इसका उत्तर देना है। यहाँ पर देखिए, इस चीज़ से आपको एक चीज़ समझ में आ गई होगी कि आपको डेज सारे पढ़ना है, क्योंकि हमसे डेज पूछे जा सकते हैं। ठीक है, पर्यावरण में हमसे दिवस पूछे जा सकते हैं। तो विकल्प हैं ए चार अगस्त, बी सोलह सितंबर, सी दस सितंबर, डी सोलह अगस्त। आपको इसका सही उत्तर बताना है। देखिए, पहली बार उन्नीस सौ पंचानवे में ये ओजोन डे मनाया गया था और हर वर्ष 16 सितंबर को ओजोन दिवस के रूप में इसे मनाया जाता है। तो सभी लोगों को याद रख लेना है कि ओजोन डे कब मनाया जाता है, 16 सितंबर को। सितंबर माह की 16 तारीख को ओजोन डे के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं। चलिए अगला है, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? देखिए, इस मामले में बहुत सारे मतभेद हैं, इस दिवस के बारे में बहुत सारे मतभेद हैं, तो आपको इसको थोड़ा ध्यान से पढ़ लेना है और अपने स्तर पर इसे आप पुनः एक बार अच्छे से ज़रूर पढ़ेंगे। विश्व प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया, विश्व सॉरी विश्व प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? ए आठ मई, बी दस मई, सी बारह मई और डी ग्यारह मई। तो देखिए, मैं आपको बता दूं कि ग्यारह मई 2019 में, अभी ग्यारह मई आने वाला है जल्दी ही, संपूर्ण विश्व में पक्षी प्रवासी दिवस मनाया गया था। उल्लेखनीय है कि यह दिवस वर्ष में दो बार मई और अक्टूबर माह के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है। तो कई बार ऐसा होता है कि इससे तिथि बदल बदल सकती है, क्योंकि ये किस हिसाब से मनाया जाता है, डेज के हिसाब से। अक्टूबर और मई माह के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है, तो तिथियों में बदलाव हो सकता है। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला और अंतिम प्रश्न है, विश्व वन्य प्राणी दिवस कब मनाया जाता है? विकल्प ए दो जनवरी, विकल्प बी चार दिसंबर, विकल्प सी तीन मई, विकल्प डी छः अक्टूबर।
आपको बताना है विश्व वन्य प्राणी दिवस कब मनाया जाता है। तो देखिए, वन्य जीव सप्ताह प्रतिवर्ष भारत में 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक मनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं देखूं तो अप्रोक्सीमेट हमारा उत्तर क्या हो जाएगा, 6 अक्टूबर, ठीक है। तो यहाँ हमारे 10 प्रश्न समाप्त हुए। अब आप सभी लोगों को क्या करना है, आप लोगों को ये करना है कि जितने भी प्रश्न यहाँ हम पढ़ रहे हैं इन सभी की आपको बहुत बेहतर तैयारी करनी है और अपने अध्ययन को यहाँ कंटिन्यू रखना है, ठीक है, ताकि अगर आपकी एग्ज़ाम की डेट जैसे ही निश्चित हो तो आप सभी वहाँ अपना बेस्ट दे सकें। तब तक के लिए आप सभी अपने घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए और पढ़ते रहिए। वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करें, कमेंट करें। अगर आपको कोई भी प्रश्न या कोई भी समस्या है, हम आपको उसका उत्तर निश्चित ही तौर पर देंगे। तब तक के लिए सभी को ऑल द वेरी बेस्ट. सभी लोग अच्छे से पढ़ते रहिए, सुरक्षित रहिए।
दोस्तों, ऐसी और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए परीक्षा चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो प्रैक्टिस के लिए अभी डाउनलोड करें mp pariksha ऐप।